एक राधे श्याम नामक यू वक्ता स्वभाव का बड़ा ही शांत एवं सुविचारों वाला व्यक्ती था उसका छोटा सा परिवार था जिसमें उसके माता पिता पत्नी एवं दो बच्चे थे सभी से वो बेहत प्यार करता था इसके अलावा वो कृष्ण भक्त था और सभी पर दयाभाव रखता था जरूरत मंद की सेवा करता था किसी को दुहक नहीं देता था उसके इन ही गुणों के कारण श्री कृष्ण उससे बहुत प्रसंद थे और सदैव उसके साथ रहते थे और राधे श्याम अपने कृष्ण को देख भी सकता था और बाते भी करता था इसके बावजूद उसने कभी ईश्वर से कुछ नहीं मांगा वह बहुत खुश रहता था क्योंकि ईश्वर हमेशा उसके साथ रहते थे उसे मार्ग दर्शन देते थे राधे श्याम भी कृष्ण को अपने मित्र की तरह ही पुकारता था और उनसे अपने विचारों को बा देकी लेकिन सभी ने उससे कहा कि वो ज़्यादा उमीद नहीं दे सकते और सभी ने उसे भगवान पर भरोसा रखने को कहा तभी राधे श्याम को कृष्ण का ख्याल आया और उसने अपने कृष्ण को पुकारा कृष्ण दोड़े चले आये राधे श्याम ने कहा मित्र अ और क्रिश्ण से लड़ने लगा गुस्षे में उन्हें कौसने लगा भगवान ने भी उसे बहुत समझाया पर उसने एक न सुनी तब भगवान क्रिश्ण ने उससे कहा मित्र अ मैं तुम्हारी मदद कर सकता हूं लेकिन इसके लिए तुम्हें एक कार्य करना होगा राधेश जट से हां बोलकर तलाश में निकल गया। उसने कई दर्वाजे खटखटाएं हर घर में जवार तो होती लेकिन ऐसा कोई नहीं होता। जिनके परिवार में किसी की मृत्यू ना हुई हो किसी का पिता, किसी का दादा, किसी का भाई, मा, काकिया बहन दो दिन तक भटकने के ब करना। होता है इससे कोई नहीं भाग सकता और वो अपने व्यवहार के लिए कृष्ण से क्षमा मांगता है और निर्णय लेता है जब तक उसके पिता जीवित है, उनकी सेवा करेगा। थोड़े दिनों बाद राधेश्याम के पिता स्वर्ग सिधार जाते हैं, उसे नकारना मुर्खता है, दुहक होता है लेकिन उसमें फस जाना गलत है क्योंकि केवला भी। उस दुहक से पिधीत नहीं है, अपितु संपूर्ण मानव जाती उस दुहक से रूबरू होती ही है, ऐसे सच को स्विकार कर आगे बढ़ना ही जीवन है, कई बार हम अपने किसी चले जाने से इतने बेबस हो जाते हैं कि सामने खड़ा जीवन और उस से जुड़े लोग हमें दिखाए ही नहीं पड़ते, ऐसे अंधकार से निकलना मुश्किल हो जाता है जो मनुश्य मृत्यू, कि सत्य को स्विकार कर लेता है, उसका जीवन भार विहीन हो जाता है, और उसे कभी कोई कष्ट तोड़ नहीं सकता हो, जीवन के हर छेत्र में आगे बढ़ता जाता है